नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Shri Aman Baba ji में। जी हाँ, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खास रोचक जानकारी लेकर आया हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा श्री गुरु नानक देव जी की जीवन यापना के बारे में। श्री गुरु नानक देव जी को तो सब जानते हैं, लेकिन क्या आप उनके जीवन से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियां जानते हैं? जी हाँ, आज मैं आपको श्री गुरु नानक देव जी की जीवन यापना के बारे में बताऊंगा कि कैसे उन्होंने कौन सी यात्राएं की, कब उनका जन्म हुआ, किस स्थान पर उन्होंने अपनी यात्राओं को पूर्ण किया। तो देखिए, जानने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक। श्री गुरु नानक देव जी से जुड़ी हर एक जानकारी के बारे में आज हम आपको साझा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हम बात करते हैं श्री गुरु नानक देव जी के जन्म के बारे में। श्री गुरु नानक देव जी सिख धर्म के संस्थापक हैं। श्री गुरु नानक देव जी का जन्म पाकिस्तान पंजाब में रावी नदी के किनारे स्थित तलवंडी नामक गांव में हुआ था। चौदह सौ उनहत्तर में कार्तिक पूर्णिमा के दिन इनका जन्म हुआ था। देखिए, इस दिन सिख धर्म में काफी उल्लास के साथ मनाया जाता है। इनका जन्म पिता कल्याण या मेहता कालू जी और माता तृप्ति देवी के घर में हुआ था। नानक जी ने हिंदू परिवार से जन्म लिया था। सिख धर्म में मान्यता है कि बचपन से ही नानक जी विशेष शक्तियों के धनी रहे हैं। उनकी अजीब चमत्कारी शक्तियां थी। उन्हें अपने बहन नानकी से काफी कुछ सीखने को मिला। सोलह वर्ष की आयु में इनकी शादी सुलखनी से हो गई। सुलखनी पंजाब के भारत गुरदासपुर जिले के लाखोकी के रहने वाली थी। इनके दो पुत्र श्रीचंद और लक्ष्मी चंद थे। इन दोनों बच्चों के जन्म कुछ समय बाद ही नानक जी ने तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े। उन्होंने काफी लंबी यात्राएं की। इस यात्रा में उनके साथ में मर्दाना, लहना, बाला और रामदास भी थे। देखिए, पंद्रह सौ इक्कीस की बात है, तब उन्होंने कुछ यात्राएं जब शुरू की थी। इस यात्रा के दौरान वे सबको एक ही उपदेश देते थे, सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ जागरूक करना। उन्होंने भारत, अफगानिस्तान, अरब के कई स्थानों को भ्रमित किया और इन यात्राओं को पंजाबी में उदासियां कहा जाता है। तो चलिए अब मैं आपको इनकी शिक्षा के बारे में बताता हूँ, कुछ शिक्षा के उपदेश जो इन्होंने हासिल किए और साथ में कुछ यात्राओं में और उनके चमत्कार के बारे में आपको मैं मुहैया कराऊंगा। तो बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो में अंत तक और जानकारी की आपको मैं इसी प्रकार से देता रहूंगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात करते हैं गुरु नानक देव जी के चमत्कार के बारे में। उनका इस संसार से वैराग्य से बचपन से ही मोह नहीं था। संसार में मोह ना होने के कारण उन्हें हमेशा से ही उनका लगन तो बस भगवान में बसा था। जब भी ये स्कूल गए तो वहां अध्यापकों द्वारा पूछे गए सवालों के इनके पास कोई जवाब नहीं थे। रोज रोज किस बात से अध्यापक जी बहुत खिन करते थे और नानक को घर छोड़ा एक थे। इसके बाद उन्होंने शिक्षा और सांसारिक जीवन से मोह ही त्याग दिया। ईश्वर भक्ति, जागरूक सत्संग एवं यात्राओं में उनका जीवन व्यतीत होना शुरू हो गया। बचपन से ही उन्होंने कई ऐसे चमत्कार दिखाए जिनके गांव के मुखिया बड़ी बहन की उनके प्रति श्रद्धा और भी ज्यादा बढ़ गई। जी हाँ, उन्हीं चमत्कारों में से एक चमत्कार मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए, श्री गुरु नानक देव जी के परिवार में गाय भैंसों को चराने का काम किया करते थे। और श्री गुरु नानक देव जी गाय भैंसें चराने एक दिन किसी खेतों में गए। वहां पर वो अपने भगवान की भक्ति में लीन हो गए और तब उन्हें यह भी नहीं देखा कि उनकी भैंसें कहाँ चली गई। वो पास के किसी खेतों में जाकर पूरी फसल को खराब कर देती हैं, जिससे जिस किसी इंसान के वो खेत थे उनकी पूरी फसल खराब हो जाने के कारण वो उनकी शिकायत उनके पिताजी को लगाते। जब पिताजी उनकी बातों पे सुनकर उनकी फसल देखने के लिए वहां पहुंचते तो देखते कि पूरी फसल तो वैसे ही खड़ी है, बिल्कुल भी उनकी फसल को कुछ हुआ ही नहीं। ये सब देखकर वो बड़े हैरान हुए। तो ये है कुछ चमत्कार जो श्री गुरु नानक देव जी ने अपने जीवन यापना में दिखाए हैं। इसी के साथ में मैं आपको गुरु नानक श्री गुरु नानक देव जी के कुछ उपदेश और उनकी शिक्षा के बारे में बताना चाहूँगा। देखिए, नानक देव जी न तो पूर्ण रूप से आस्तिक थे और ना ही नास्तिक थे। वे हिंदू परिवार में जन्मे, मुस्लिम संस्कृति के बीच लंबे समय तक रहे। दोनों संस्कृतियों धर्मों के अच्छी बातों का उन पर बड़ा प्रभाव पड़ा। उनकी जीवन शैली सूफी संतों जैसी हो गई थी। वो हमेशा अंधविश्वास, मूर्ति पूजा के विरोध में रहे हैं। सर्वोषादी के रूप में उन्होंने अपना जीवन यापन लोगों को अच्छी बातें उन्हें उपदेश देकर ही बिताया। वैवाहिक परिवर्तन के समर्थ के रूप में उन्होंने एक नव समाज की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वहीं पर वो मूर्ति पूजा के बहुत ही ज़्यादा खिलाफ थे। वो मानते थे कि किसी भी पंडित और किसी भी मौलवी में कुछ भी नहीं रखा है। वे हमेशा से ही इनके खिलाफ रहे हैं। और देखिए, इसी के साथ में उन्होंने यही तीन मुख्य सिद्धांत जो लोगों को कहे हैं, नाम जपो, किरत करो और वंड छको। ये उपदेश उन्होंने हर एक उस इंसान को दिए थे जो मोह माया में फंस चुके थे। अब मैं उनकी मृत्यु के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि आखिरकार श्री गुरु नानक देव जी की मृत्यु कैसे हुई और कैसे वो भी मोक्ष को चले गए। देखिए, संसार में विरक्त सन्यासी जीवन जीने वाले नानक देव जी के अंतिम दिन बेहद चर्मित रहे। उनके विचारों से प्रभावित होकर लोग उन्हें अवतार का दर्जा देने लगे थे। एक बार फिर उन्होंने सन्यास का मार्ग छोड़ अपनों के बीच जीवन जीते हुए मानव धर्म के लिए कार्य किए। इसी समय उन्होंने करतारपुर नगर बसाया। इसी नगर में सन 22 सितंबर पंद्रह सौ उनतालीसवीं को नानक देव जी की मृत्यु हो गई थी। अपनी मृत्यु से ठीक पहले उन्होंने शिष्य लहना को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया, जो आगे जाकर गुरु अंगद देव जी कहलाए। तो देखिए, ये थी गुरु नानक देव से जुड़ी कुछ रोचक तथ्य। उनके सिद्धांत के बारे में मैंने आपको बताया, उनके उपदेशों के बारे में बताया, उनकी यात्रा के बारे में बताया, और जो अभी उनकी जिनके जीवन यापना के बाद में उनकी भाषाओं का आपको अवगमन कराना चाहूँगा कि उन्होंने फारसी, मुल्तानी, पंजाबी, सिंधी, खड़ी बोली, अरबी, इस समस्त भाषाओं का मिश्रित इस रचनाओं से उनसे मिल जुड़े कुछ लेख भी उनके देखने को मिल जाते हैं। तो ये थी श्री गुरु नानक देव जी की रचना। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो कृपया लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। कुछ और अन्य जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, आने वाली वीडियो का इंतज़ार करें। धन्यवाद।